इस video में मैं आपको बताऊंगा अपने स्मार्टफोन से हम एक बेहतरीन resume कैसे बनाते हैं। ये जो आप resume स्क्रीन पे देख रहे हो, इस प्रकार का resume इस video में हम बनाना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो मैं आ चुका हूं मेरे स्मार्टफोन की स्क्रीन पे और यहाँ पे हमें एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। उसके लिए हमको जाना है गूगल प्ले स्टोर पे और यहाँ पे सर्च में टाइप करेंगे resume पीडीएफ। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है और ओपन कर लेना है। यहाँ पे हमारे सामने इस एप्लीकेशन का इंटरफेस सबसे पहले इस तरह का आएगा। अब हमें यहाँ पे एक नीचे प्लस बटन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद यहाँ पे हमें प्रोफाइल का नाम देना है, कोई भी नाम आप दे सकते हो। यहाँ पे मैं ओके पे टैप कर दूंगा। अब यहाँ पे हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे सबसे ऊपर हमको नाम फिलअप करना है, यानी जिसके नाम से हम ये resume बना रहे हैं उसका नाम यहाँ पे हम मेंशन करेंगे। यहाँ पे मैं ईमेल आईडी मेंशन करूंगा। यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन कर देता हूँ, जो भी कॉन्टैक्ट नंबर है वो हम मेंशन करेंगे। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देंगे। उसके बाद यहाँ से हम जेंडर, यहाँ से मैरिटल स्टेटस, उसके बाद पासपोर्ट डिटेल है तो आपको मेंशन कर देना है, अन्यथा आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। नीचे आऊँगा, यहाँ पे मैं एड्रेस फिलअप करूँगा। यहाँ पे मैं सिटी फिलअप कर देता हूँ, जो भी सिटी है। यहाँ पे स्टेट और यहाँ पे पिन कोड नंबर। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे हम नेशनैलिटी फिलअप करेंगे, जिस कंट्री से आप बिलोंग करते हो वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी है। अब यहाँ पे आता है दोस्तों अपलोड फोटो। तो यहाँ पे हमें अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है, तो मैं यहाँ पे टैप करूँगा। टैप करने के बाद यहाँ पे मैं उसको ब्राउज कर लूँगा, जहाँ पर भी मेरा फ़ोटो है उसे मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो, इसको आपको क्रॉप कर लेना है जितना आप करना चाहते हो, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये सब करने के बाद आपको यहाँ पे क्रॉप बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे टैप करूंगा मैं। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा फोटो यहाँ पे आ चुका है। अब इसके बाद नीचे आता है सिग्नेचर, यानी कि हम अपना सिग्नेचर भी मेंशन कर सकते हैं। यदि आपने सिग्नेचर का फोटो लेके रखा है अपने मोबाइल में तो आप यहाँ पे सिग्नेचर इमेज ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, अन्यथा आप यहाँ पे ड्रॉ भी कर सकते हैं। तो मैं ड्रॉ करूंगा, ड्रॉ पे टैप करूंगा। यहाँ पे मैं अपना सिग्नेचर है वो यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ कुछ इस तरह से और ओके कर दूंगा, ठीक है। ये मेरा सिग्नेचर हो गया। अब यहाँ पे हमारी सारी डिटेल्स हैं वो मेंशन हो चुकी हैं। तो अब मैं करूँगा क्या, यहाँ पे इस तरह से स्वाइप करूँगा इसको। तो यहाँ पे आ रहा है दोस्तों resume हेडिंग समरी। तो आप चाहो तो इसे मेंशन कर सकते हो, मैं नहीं करूँगा, मैं इस तरह से स्वाइप करूँगा। एंड यहाँ पे आ रहा है कैरियर ऑब्जेक्टिव। तो यहाँ पे मैं कैरियर ऑब्जेक्टिव मेंशन करने के लिए नीचे प्लस आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर टैप करूंगा। यहाँ पे हमें बहुत सारे टेक्स्ट दिखाई दे रहे हैं कैरियर ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड, आपको जो भी पसंद है वो आप ले सकते हो। सबसे नीचे यहाँ पे दिया गया है सीकिंग ए चैलेंजिंग वाला टेक्स्ट, इसे मैं ले लेता हूँ, टैप करूंगा, यहाँ पे आ चुका है। अब मैं फिर से स्वाइप करूंगा, यहाँ पे आ रहा है दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब यहाँ पे आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मेंशन करना है। तो चलिए यहाँ पे हम प्लस बटन पे टैप करेंगे एंड यहाँ पे हमको डिग्री, यानी कि आपने टेंथ किया है, ट्वेल्थ किया है, ग्रेजुएशन या फिर इसके अलावा कोई डिप्लोमा किया है, तो वो सब आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैं टेंथ मेंशन कर देता हूँ, टेंथ। उसके बाद यहाँ पे मैं अपने स्कूल का नाम टाइप कर दूंगा।
तो ये मैंने अपने स्कूल का नाम यहाँ पे मेंशन कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने किस बोर्ड से टेंथ किया है तो वो मैं यहाँ पे मेंशन करूँगा। नीचे आऊँगा, यहाँ पे परसेंटेज भी मेंशन कर सकता हूँ, मैं नहीं करूँगा। यहाँ पे मैं ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ और यहाँ पे ओके पे टैप कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा टेंथ का क्वालिफिकेशन मेंशन हो चुका है। अब मैं करूँगा ट्वेल्थ का, तो उसके लिए फिर से मैं प्लस बटन पे टैप करूँगा और यहाँ पे टाइप कर देता हूँ मैं ट्वेल्थ। यहाँ पे मैं स्कूल का नाम टाइप करूँगा। उसके बाद नीचे यहाँ पे बोर्ड का नाम टाइप करूँगा। यहाँ पे मैं ईयर ऑफ पासिंग मेंशन कर देता हूँ और ओके पे टैप करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे ग्रेजुएशन का क्वालिफिकेशन मेंशन कर देता हूँ। तो जो भी आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है वो आपको मेंशन कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूँ बी कॉम एंड नीचे आऊँगा, यहाँ पे मैं कॉलेज का नाम टाइप कर देता हूँ जिस कॉलेज से मैंने बी कॉम किया हुआ है। यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम टाइप कर दूंगा, जो भी यूनिवर्सिटी है तो मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे टाइप कर देता हूँ यूनिवर्सिटी एंड नीचे आऊँगा, यहाँ पे मैं ईयर ऑफ पासिंग मेंशन करूँगा और यहाँ से ओके पे टाइप करूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा tenth, twelfth and graduation mention हो चुका है। इसके अलावा आपने कोई डिप्लोमा वगैरह किया है तो वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पे पासिंग ईयर मेंशन कर देता हूँ, ओके पे टैप करूँगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा कंप्लीट यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन मेंशन कर दिया है मैंने। अब मैं इसको स्वाइप करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आता है वर्क एक्सपीरियंस, यानी आपने कहाँ कहाँ पे पहले काम किया है तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। यदि आपने नहीं किया है तो आप इसको छोड़ सकते हो। तो मैं यहाँ पे प्लस बटन पे टैप करूँगा और यहाँ पे मैं ऑर्गेनाइजेशन का नाम टाइप कर देता हूँ, यानी कि पहले मैंने जिस कंपनी में काम किया है उसका नाम यहाँ पे मेंशन करूँगा। तो मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे A B C private limited और यहाँ पे किस पोस्ट पे काम किया तो वो मैं यहाँ पे टाइप कर दूंगा, असिस्टेंट अकाउंटेंट। अब नीचे आता है यहाँ पे प्रीवियसली एम्प्लॉयड, यानी आपने पहले काम किया था और छोड़ दिया तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो। दूसरा यहाँ पे दिया गया है करंट एम्प्लॉयड, यानी अभी भी आप काम कर रहे हो तो आप करंट एम्प्लॉयड को चूज कर सकते हो। तो मैं प्रीवियसली एम्प्लॉयड को सिलेक्ट करूंगा। यहाँ पे मैं मेंशन करूंगा कब से कब तक किया था, तो यहाँ पे मैंने कुछ इस तरह से ये मेंशन कर दिया है, मई 2021 से अप्रैल 2022 तक, ओके। और यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मैं मेंशन कर सकता हूँ, यानी कि मेरा क्या-क्या उत्तरदायित्व था वो मैं यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ, क्या-क्या काम था मेरे लिए, ठीक है। तो मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं ओके कर देता हूँ इसको। तो यहाँ पे देख सकते हो मेरा वर्क एक्सपीरियंस मेंशन हो चुका है। इसके अलावा भी आपने कहीं और काम किया है तो वो आप यहाँ पे फिर से प्लस पे क्लिक करके मेंशन कर सकते हो। मैं इसको स्वाइप करूंगा एंड यहाँ पे आ रहा है प्रोजेक्ट, इसको मैं छोड़ रहा हूँ, आप चाहो तो इसको मेंशन कर सकते हो। अब आता है यहाँ पे दोस्तों स्किल्स एंड अदर्स, यहाँ पे दिया गया है स्किल्स। तो स्किल्स में आप यहाँ पे प्लस बटन दिखाई दे रहा है, इस पर टैप करेंगे। यहाँ पे आपको क्या-क्या स्किल्स आती है वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है।
ठीक है, डिटेल में मैं टाइप कर दूंगा टैली नॉलेज, ओके करूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो ये मेंशन हो चुका है। इसके अलावा और भी कोई स्किल्स है तो वो आप मेंशन कर दीजिए। तो मैं प्लस पे टैप करूंगा, यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ मार्केटिंग, डिटेल में मैं टाइप करूँगा डिजिटल मार्केटिंग, ओके करूँगा। इसके अलावा और भी कोई स्किल्स है तो वो हम यहाँ पे मेंशन करेंगे, तो मैं मेंशन कर देता हूँ जैसे टाइपिंग, डिटेल में मैं टाइप कर देता हूँ यहाँ पे sixty W P M typing speed, ये मैंने मेंशन किया, ओके किया। तो इस प्रकार से हम अपनी स्किल्स को यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। अचीवमेंट आपने क्या किया है वो आप मेंशन कर सकते हो। नीचे आता है यहाँ पे एरिया ऑफ इंटरेस्ट, यानी आपका किस एरिया में इंटरेस्ट है वो आप मेंशन कर सकते हो। नीचे आता है हॉबी, लैंग्वेज, स्ट्रेंथ, ये सब आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे हॉबी मेंशन कर रहा हूँ, प्लस बटन पे टैप करूंगा एंड यहाँ पे हॉबी क्या क्या है, जैसे कि मैं गेमिंग, इसके अलावा जैसे ड्राइंग, इसके अलावा म्यूजिक, ये सब आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। मैं ओके पे टैप करूँगा। लैंग्वेज कौन कौन सी आती है वो आप मेंशन कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे जैसे कि हिंदी, हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेज मेरे को आती है, तो वो मैं इस प्रकार से यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ। ओके पे टैप करूँगा। अब मैं इसको यहाँ पे स्वाइप करूँगा एंड यहाँ पे आ रहा है यूजर डिफाइंड फील्ड्स, तो मैं इसको यहाँ पे मेंशन नहीं कर रहा हूँ। मैं फिर से इसको स्वाइप करूँगा। अब आ रहा है दोस्तों रेफरेंस। आप जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने जा रहे हो वहाँ पे आपका कोई पहचान वाला है तो उसका रेफरेंस है, तो आप रेफरेंस यहाँ पे दे सकते हो। मैं नहीं दे रहा हूँ। स्वाइप करूँगा, यहाँ पे आ रहा है डिक्लेरेशन, तो अब यहाँ पे आप डिक्लेरेशन मेंशन कर सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, I am hereby given that the above information is true in my knowledge and belief. तो ये आप भी यूज कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पे हमारा जो resume है वो कंप्लीट बन के रेडी हो चुका है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको टॉप राइट कॉर्नर पे आना है। यहाँ पे एक राइट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पे हमें टैप करना है। तो ये देख सकते हो आप, हमारा resume है वो एक सेकंड में बन के रेडी हो चुका है। यहाँ पे हमें केवल डिटेल्स को मेंशन करना है, ऑटोमेटिकली हमारा resume है वो बन के रेडी हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें कई फॉर्मेट भी देखने को मिलते हैं। ये हमारा पहला फॉर्मेट है, इस तरह से हम स्वाइप करेंगे तो ये हमारा दूसरा नंबर का फॉर्मेट है, ये हमारा तीसरे नंबर का फॉर्मेट है, ये चौथे नंबर का फॉर्मेट है। आपको जो भी फॉर्मेट पसंद आता है उसे आप रख सकते हो, उसका आप पीडीएफ बना सकते हो, ईमेल कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सबसे टॉप पे ऑप्शन दिखाई देता है पीडीएफ बनाने के लिए, पीडीएफ है, ईमेल कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। तो इस प्रकार से हम एक बेहतरीन resume बना सकते हैं अपने ही स्मार्टफोन से पाँच मिनट के अंदर। I hope आपको ये video पसंद आया होगा दोस्तों। अगर ये video आपको पसंद आया तो video को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं आपको इसी तरह के हेल्पफुल videos इस चैनल पर लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।